डर। एक मटमैले यूनिफॉर्म में आते देखा उसको ऊपर से नीचे खाकी रंग। और उस खाकी रंग में भी गंदगी का पता चलना मतलब वाकई में कपड़े गंदे थे। चेहरा भी बहुत साफ सुथरा नहीं था, रंग सावला, बढ़ी हुई सफेद दाढ़ी, बाल भी बढ़े हुए। मन में सवाल आना लाजमी था अपने बच्चे को प्री स्कूल में डाले हुए। अभी एक महीना भी नहीं हुआ है। समय से पहले स्कूल पहुंच जाते हैं हम और वापसी में गेट पर मेरे बेटे की मम्मी ही सबसे पहले पहुंचती है उसे लेने। छोटे बच्चों को एक एक करके विदा किया जाता है ताकि कोई परेशानी न हो। मेरे बाद उस शख्स का आना और इंतज़ार करना बच्चे के आने का। अभी एक महीना भी नहीं हुआ है। समय से पहले स्कूल पहुंच जाते हैं हम और वापसी में गेट पर मेरे बेटे की मम्मी ही सबसे पहले पहुंचती है उसे लेने। छोटे बच्चों को एक एक करके विदा किया जाता है ताकि कोई परेशानी न हो। मेरे बाद उस शख्स का आना और इंतज़ार करना बच्चे के आने का। पहले सबसे छोटे बच्चों को छोड़ा जाता है। वो शख्स भी बेचैन है मेरी ही तरह। तभी एक मैम एक छोटे से बच्चे को लेकर आती है और मुस्कुराते हुए उस शख्स के हवाले कर देती है। वो बच्चा खुशी से उस शख्स से लिपट जाता है। वो शख्स अब बच्चे को गोदी में लेकर जूते पहनाता है। वो बच्चा अभी भी बड़े प्यार से उस शख्स को पकड़े हुए है। बच्चा बहुत ही साफ सुथरा है। कपड़े भी बहुत अच्छे हैं और जूते भी चमक रहे हैं। मैं ध्यान से सुनना चाहती हूं कि वो बच्चा क्या कह रहा है। वो उस शख्स को दादा दादा बोल रहा है और प्यार से लिपट कर उसे मिट्ठियां भी दे रहा है। मेरा बेटा भी आ चुका है। अब मेरी बारी है उसे गोद में उठाकर प्यार करने की और जूते पहनाने की। मैं बेटे को देख खुश भी हूँ और ऑटो वाले के पोते को देख अचंभित भी, क्योंकि उसे अपने दादा के गंदे कपड़े नहीं दिख रहे हैं और उनके बेतरतीब सफ़ेद बालों से डर भी नहीं लग रहा है। डर तो अब मेरा भी जाता रहा, क्योंकि उस शख्स ने अपने पोते के जूते की चमक को और चमकाने के लिए अपनी चप्पल में जो टांका लगवाया है वो मुझे दिख गया है।